देश में 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाना है। इसे लेकर लखनऊ में भी तैयारियां की जा रही हैं। बता दें कि यूपी में 15 जून से 21 जून तक योग सप्ताह मनाया जा रहा है। इसी विषय पर यूपी के श्रम एवं सेवा योजन मंत्री अनिल राजभर से बंसल न्यूज ने बातचीत की।
मनाया जाएगा योगा दिवस। उत्तर प्रदेश में भी भव्य तरीके से मनाने के लिए तैयारियां शुरू हो गई हैं, मुख्यमंत्री ने भी निर्देश दिए हैं। क्या और खास तैयारी रहेगी इसके लिए?
पूरी तैयारी है और इस बार प्रसन्नता की ये बात है कि आम जनता भी योग के कार्यक्रमों में अपने आप को भागीदार बना रही है। हर वर्ष रिकॉर्ड टूटते जा रहे हैं। जल से लेकर थल से लेकर नभ तक लोग अपने अपने तरीके से योग कर कर समाज को संदेश देने का काम कर रहे हैं। जब से प्रधानमंत्री जी ने योग का अभियान चलाया है, पूरी दुनिया ने योग को स्वीकार किया है, अंगीकार किया है। हमारी ये जो बड़ी समृद्ध परंपरा रही है समाज को स्वस्थ बनाने के लिए, मानव को स्वस्थ बनाने के लिए, इंसान को स्वस्थ बनाने के लिए, ये इसका अनुसरण पूरी दुनिया में हो रहा है। तो इस बार भी रिकॉर्ड टूटने जा रहा है। मुझे लग रहा है कि इस बार भी अद्भुत नज़ारा हम लोगों को देखने को 21 जून को मिलेगा।
समाजवादी पार्टी के संभल से सांसद हैं शफीकुर रहमान बर्क, उन्होंने फिर एक बार जो है एक विवादित बयान दिया है जिसको लेकर बहस छिड़ गई है। उनका कहना है कि मदरसों को इससे दूर रखना चाहिए, मदरसों में योग डे नहीं मनाया जाना चाहिए।
हाँ, इस तरह से जो लोग बयान दे रहे हैं, अंग्रेजी नहीं पढ़ना चाहिए, तो ये नहीं है, वो नहीं है। सरकार की मंशा है, भारतीय जनता पार्टी तो सदैव से यह चाहती है कि हमारा मुस्लिम वर्ग का भी जो नौजवान है वो आईएएस बने, आईपीएस बने, डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, पढ़े लिखे और देश के विकास में वो अपने आप को भागीदार बनाए, विकास के मुख्य धारा से जोड़े, दुनिया में उसका सम्मान हो। लेकिन कुछ सड़ी गली मानसिकता के लोग उन लोगों को आज भी बाबा आदम के जमाने में जिलाना चाहते हैं और वही समाज इनको चाहिए। ऐसे मानसिकता के लोग समाज को जाहिल बनाना चाहते हैं और भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि वो शिक्षित हों, आगे बढ़ें। तो इस तरह के बयानों का कहीं कोई अर्थ नहीं है।
ये थे उत्तर प्रदेश के कैबिनेट मंत्री अनिल राजभर, जिन्होंने बंसल न्यूज से बात करते हुए बताया कि योगा डे यानी कि 21 जून को उत्तर प्रदेश में के साथ साथ पूरे देश में भव्य तरीके से मनाया जाएगा और उत्तर प्रदेश में इसके लिए तैयारी है। कैमरा पर्सन सत्येंद्र कुमार के साथ आलोक राय, बंसल न्यूज, लखनऊ।